तो देखी हम बात करेंगे पार्ट फूर्थ में फूर पइंट ओ यानि केमिकल प्रोपर्टेज ओफ मेटल एंड नौर्मेटल्स के बारे में क्या करेंगे अध्यान करेंगे यानि धातूं और अधातूं के रासायनी गूड के के बारे में क्या करेंगे जानेंगे इन्होंने दिया है रियक्सान विद ऑक्सीजन यानि ऑक्सीजन से अभिक्रिया क्या है इसके बारे में क्या करेंगे अध्यान करेंगे तो चलिए हम सुरू करते हैं यहां पे इन्होंने दिया है यू आर फैमलियर विद फुनोमेन और आ आपने देखा भी होगा जाना भी होगा पहचाना भी होगा कि जंग किस परकार को होते हैं कैसे लगते हैं आगे इन्हों दिया है रिकॉल दा रियक्शन भाई इसके बाद आप देख सकते हैं आपे हम बताते हैं आगे इन्होंने क्या दिया विच रश्ट इस फॉर्मेट यानि कहने का मतलब यह है जंग बनने की अभिक्रिया का असमरन कीजिए यानि कहने का मतलब यह है जंग किस प्रकार लगते हैं आप उन्हें याद कीजिए आगे नों दिया यानि कहने का मतलब यह है आपने कहने का मतलब यह जो एक्टिविटी इन्होंने दे रखा है इनके बारे में आप क्लास 7 में पढ़ चुके हैं अध्यान कर चुके हैं आगे नों दिया यानि कहने का मतलब यह है आपने कलास 7 में सीखा होगा दोनों प्रकारों में आक्साइड बनते हैं आगे नोंने यह दिया कॉंप्लिट दा फालोइंग रियक्शन ओफ आइरन एंड मैगनीसियम विद ऑक्सीजन आइरन और मैक्स मैगनीसियम की आक्सीजन के साथ निमनले खित आविक्रियाओं को पूरा कीजिए जैसे कि यहां पर इन्होंने दे रखा है आइरन यहां पर इसम क्या करते हैं डोने यहां पर इन्हों दिया ओ और यहां पर इन्हों दिया ओ और यहां पर इन्हों दिया है मैगनीसियम यहां एमजी प्लास ऑक्सीजन और यहां पर इन्हों दिया ओ टू का मतलब होता है ओक्सीजन टू का मतलब होता है तू ऑक्सीजन है इसमें तो चलिए आगे हम चलते हैं फॉर्मेट एज रिजल्ट दा फॉर्मेट रिजल्ट और रियक्शन विटिन आयरान ऑक्सीजन एंड वाटर यानि कहने का मतलब यह आई हम जानते हैं आयरान ऑक्सीजन और जल की अविकिरिया की पविडाम स्वरू बने जंग की प्रकिर्ति की हम जाच करें जंग कैसे लग अब रॉस्ट एंड और यहां पिनों दिया डाइस ओल इट इन वेरी लिटल अमांट और वाटर यानि कहने का मतलब यह एक चमच जंग को एकठा की जिए जो जैसे लोहे होते हैं लोहे पर जो जंग लगे रहते हैं उनको एक चमच आप क्या करेंगे एकठा करेंगे आगे इकठा करने के बाद उसे बहुत थोड़े ही जल में क्या किजिए घोली है जो जंग एक चमच में जो इकठा करेंगे उसे थोड़े से जल में आपको क्या करना है मिलाना है आगे नुदिया यू विल फाइंड देट रॉस्ट रिमें सस्पेंडेड इन वाटर आप में जालेंगे तो क्या होगा कि है वो जल की नीचे क्या हो जाएगा बैट जाएगा और जल मेला हो जाएगा और इन दिया था शेक दा वेल यानि कहने का मतलब यह है इसके बारे में हम अभी बताते हैं इस फिगर के माध्यम से हम अभी आपको बताएंगे आगे अन्दिया test the solution with red and blue lit mass paper और यहां पर फिगर 4.3 वाट डू यू अबजर्व इस दा सॉलुशन एसेट और बैसिस यानि एसीड और बैसिक यानि कहने का मतलब यह जो लटकन है यहां पर आप देख सकते हैं चलिए हम फिगर के माध्यम से आपको बताते हैं यहां पर आप देख सकते हैं र रेड लेड मंस पेपर यानि लाल लेड म सिक्या है पत रहे और यह रोड चकार लंग्योड की यानि जूंब बैठा देग नी तो यहां पर देख सकते हैं यह जंग है और यहां पर रेट लिटमस पेपर से क्या हो रहा है मिलाया जा रहा है और यहां पर रश्ट सस्पेंशन हो रहा है यानि एक जार में क्या किया जा रहा है पानी और जंग को क्या किया जा रहा है हिलाया जा रहा है और इस परकार यह नीचे नोलन दिया है Testing the nature of rust यानि कहने का मतलब यह इस परकार जंग की प्रकृति का परिछण हो चुका है यानि करने का है एक जार लेना है उसमें एक चम्मत जंग को क्या करना है डालना है थोड़ी सी पानी डालका उसको क्या करना है हिलाना है तो इसमें पता क्या चलेगा जो बारिक जंग रहेगा वो ऊपर आजाएगा पाने के और जो वजन वाला जंग रहेगा वो नीचे गाओगा बैठ जाएगा तो चलिए आगे हम रीड करते हैं तो देखिए पहली यहां पर क्या ओर अगरा इन्होंने गरेश्ट और शर्फेस और वेसलिट यहां पहली यह कहरे रही है क्या कंपर में भी जंग लगता इखिन लेकार के बार्थों की सता पर हरा पदार जमावा देखा है यह पहली कह रहे हैं तो चलिए इनके बारे में आप जानते हैं जानेंगे अध्यान करेंगे क्या कोपर में भी जंग लगता है तो दिखिए यहां पर इनों दिया है विन और कोपर वेसल इन एक्सपोस तो मोईस्ट एयर फॉर लॉंग और यहां पर इंदिया इट एक्वारेस और डॉल ग्रेन कोटिंग दा ग्रेन मेटेयल इस और मिक्सर ओप कोपर हाइड्रसाइड एंड कोपर कार्बोनेट कार्बोनेट और दा फालोइंग इस दा रियक्सान यह रियक्सान हो रहा है आपको लर्न करना पड़ेगा यानि हम बदा देते हैं जो कोपर के बरतनों को लंबे समय तक नम वायू में खुला रखा जाता ह हवा में हलका हलका पाने का मतलब मिक्सर यानि कहने का मतलब यह होता है जब ठंडी हवाज चले तो वह नम वायू होता है उनमें खुला रखा जाता है तो उस पर एक हलकी हारी परत जम जाती है फिर से बताते हैं जो कोपर के बरतनों को लंबे समय तक यानि ठंडी हवा में खुला रखा जाता है तो उस पर एक हलकी सी हरी परत जम जाती है यह यह रापदार कॉपर यानि हाइडराकसाइट और कॉपर कॉर्वनेट का मिस्रण होता है आपको पता होना से यह और यह इनका क्या है रियक्सान है आपको लर्न करना पड़ेगा तो चलिए आप आप कर लिजिएगा यहाँ पर आप देख सकते हैं तिनुन दिया नाव रिकॉल दा एक्टिवीटी और वर्रेंग मैंगनिसियाम रिवन इस और यहां पर यहाँ पर दिया डाइस वाटर हेंट टेस्ट एड़ एडेट सेट एडिएड नेसुर यानि कहने का मत Magnesium Ribbon के दहन के क्रिया कलाप का आस्मराण किजिए यानि याद किजिए Magnesium Ribbon का दहन करने पर प्राप्त राख को जल में घोल कर उसकी अमली अचारिय प्रकिरती जानने एतुबले का परिछन करते हैं आगे चलते हैं चलिए हम परिछन करते हैं यहां पर इनों दिया is the solution acid basis how do you और यहां पर इनों दिया a certain this तो चलिए हम बता जेते हैं आपे billion आमलीय या चारिय हैं आप इसको किस परकार सुनिशित करेंगे यादि acid है कि बैसीद है आप किस परकार सुनिशित करेंगे कौन सा acid है और कौन सा acid है और कौन सा acid है तो चलिए आगे हम चलते हैं यू मस्ट आ ऑब जब्स धेट रेड लिटमस टर्म ब्लू यानि कहने का मतलब है आपने परीशण किया होगा लाल लिटमस यानि नीला हो जाता है जो लाल रंग का लिटमस होता हो क्या होता है ब्लू हो जाता है यानि जब आप परिश्ण करोगे तो जो रेड लिटमस होगा बलू हो जाएगा आगे इनों ने दिया हम बताएतने सो आकसाइड और मैगनिसियम इस लिए मैगनिसियम के आकसाइड की प्रकिरतिया चारिया है शमाताता धातिक आकसाइड यानि कहने का मतलब यह होता है मैटलिक आकसाइड जो होता है वो क्या होते हैं चारिया होते हैं आगे म।द्द के ढंगा कि कहने का मतलब यह होता है आईए अब धातों की आक्सीजन के साथ अविक्रिया का परेच्छान करें तो देखिए हम बात करेंगे पार्ट फाइब में यानि एक्टिविटी 4.4 की हम बात करेंगे जो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा जाकर आप देख सकते हैं